तीस हजार नौकरियां पूर्णे दो लाग कर्मियों श्रमिगों का मांदे बढ़ाया जाने बजट की बड़ी बातें मुख्यमंती जर्म ठाकू ने शुकरवार को हिमाचर पेश विधानसभा में चुनावी साल में अपने कारेकाल का पांचवा बजट पेश किया मुख्यमंती जर्म ठाकू ने शुकरवार को हिमाचर पेश विधानसभा में विधिया वर्ष दो हजर बाइस तेजिस के एक क्याओन हजा तिन सब्सक्राइब के बजट अनुमान पेश किये नए बजट में उन्होंने प्रजश के सभी वर्गों के लिए कुछ ना कुछ देने की घोशना की मुख्यमंती ने सदन में लगबग तीन गंटे का भाशन दिया मुख्यमंती जर्म ठाकूर ने बजट में तीस हजार से अधिक नौकरा देने की घोशना की मेडिकल डिवाइस पार का निर्मान होगा इसमें दस हजार लोगों को रोज़गार दिया जाएगा नौनितम ध्याडी साड़े तीन सुर रुपे करने की घोशना भी की गई सीएम ने दो लाग कर्मियों, श्रमी को पैरा वर्करो आदी का मांदे बढ़ाने और साथ साल के बाद सभी जुरत मंदों को समाजिक सुरिष्टा पैंशन दिलाने के लिए आयू सिमा की शर्त को भी खत्म करने की घोशना की इस साथ समाजिक सुरिष्टा पैंशन के दायरे में 40,000 लोग लाई जाएंगे आउट्सोर्स करमचेरों के दियाड़ी न्यूनितम 42,000 रुपे प्रतिमा बढ़ेगी हर आउट्सोर्स करमी को न्यूनितम 10,500 रुपे प्रतिमा वेतन मिलेगा पंचय चोगिदर को 65,000 रुपे प्रतिमा वेतन मिलेगा इसी तरह आंगनबाड़ी कारेकरतां को 9000 रुपए प्रतिमा मांदय मिलेगा मिनी आंगनबाड़ी कारेकरतां को 6100 रुपए आंगनबाड़ी साहिकाओं को 4700 आर्शा वर्कर्स को 4700 सिलाई अध्याभिकाओं को 7,950 और मिड़े मिल वर्कर्स को 3500 रुपे प्रतिमा मिलेगा वाटर केरिय शिक्षा विभाग को 3,900 रुपे जल लक्षक को 4,500 जल शक्ति मल्टी उपर्पर्पर्स वर्कर्स को 3,900 15 फीटर वर पंप ओपरेटर को 5,550 रुपे प्रतिमा मिलेंगे वहीं पंचाय चौकिदार को 6,500 राजयसु चौकिदार को 5,000 रुपे और राजयसु लंबरदार को 32,000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे SMC शिक्षकों का मांदे 1000 रुपे प्रतिमा बढ़ने की घोशना की गई है इनकी सिवाए पहले की तरह जारी रहेंगी इनने नहीं हटाया जाएगा निती बनाने पर विचार होगा SPO को 900 रुपे प्रतिमा बढ़ने की घोशना की गई है समाजिक सुरिशा पैंशन की दरे बढ़ने की घोशना की गई है दूद की खरीद दाम दो रुपे बढ़ने की घोशना होई कूपोशन से बच्चों को मुक्त करने के लिए मुख्य मंतिरी बाल पोशन योजना शुरू करने की घोशना की है इस योजना पर 65 करण रुपे खर्च होंगे हजार नए आंगनबाडी भवन बनेंगे मॉडल आंगनबाडी केंदर बनेंगे इन पर 32 करण रुपे खर्च होंगे अनुसुचित जाती OBC के लोग को जो करज वापस करने की स्थिती में नहीं है ऐसे 12,000 लोगों की करज और जुर्बानी की राशे मूलदन से वन टैम सेटलमेंट की घोशना की गई है मुख्यमंति अर्साय बाल पुनरवास योजना शुरू होगी वरिधा पैंशन के लिए आयू सीमा घटा कर 60 वर्ष की गई है साट साल से उपर के सब लोगों को समाजिक सुरक्षा पैंशन मिलेगी आयस सीमा में पूरी तैसे छूट मिलेगी समाजिक सुरक्षा पैंशन 40,000 नहीं लोगों को मिलेगी 67-79 वर्ष तके कूछ रोग्यों को पैंशन 850 से 1000 रुपय करने की घोशना की गई दिव्यांग विद्वाओं के लिए पैंशन 1000 से बढ़ा कर 1150 सुरक्षा करने की घोशना की है इसके अलावा 70 से अधिक उम्र के बुज़ूर्गों 70 फीजी से अधिक विकलांगों को पैंशन 1500 से 17 सुरक्षा करने की घोशना की गई है बीएड और टेट पाश रास्तरी और एल्टी अब टीजीटी और स्कूल प्रवक्ता न्यू भी प्रवक्ता कहलाएंगे टीजीटी से प्रवक्ता बने अध्यापकों को एक विकल्प दिया जाएगा यह अध्यापक लंबे वक्त से मांग उठा रहे थे कौशल आपके द्वार योजना शुरू की जाएगी हिमकेर में नई परिवारों का पंजीकरण अब पूरे वर्ष होता रहेगा वो इसकी नवीनिकरण अविधी तीन वर्ष के लिए बढ़ाई जाएगी पहले यह एक साल थी मुख्यमंत्री मोबाईल क्लिनिक योजना शुरू करने के भी घोशना की गई क्लिनिक मोबाईल योजना में डॉक्टर पारिवारिक तोर पर काम करेगा पचास और एंबूलेंस खरीदी जाएगी स्वास्ते विभाग में विशेशग्ये डॉक्टर, डॉक्टर, नर्से, रीडियोग्राफर, उठी सायक, लैब तकनिशियन, डेंटल हाइजिनिस्ट, फार्मसिष्ट, एमराई तकनिशियन, इसीजी तकनिशियन, वो अन्य तकनिशिनों के 500 से अधिक पत भरे जाएएगे 780 आशा कारे करताओं के नए पत भरे जाएएगे, 747 पत आशा फैसिलिटेटर वा समुदाइक स्वास्ते हधिकारी के 870 पत भी भरे जाएएगे राश्ट्य स्वास्ते मिशन के तैद विभीन शेणों के 264 पत भरे जाएएगे हमिरपूर, नहान, चमबा तथा नयारचोग में स्थिद नए अयरुविग्यान महाविद्याले में समुचित, फैकल्टी वो अन्य शेणों के पत भरे जाएएगे महापोर नगर निगम को 15,000 रुपे प्रतिमा, उप महापोर 10,000, पार्षट नगर निगम 6,050, अध्यक्ष नगर परिशद 8,000, उप अध्यक्ष नगर परिशद 6,500, पार्षट नगर परिशद 3,000, प्रधान नगर पंचयद 6,500, उप प्रधान नगर पंचयद 5,000, और स प्रधान ग्राम पंचेट 5,550 रुपए उप प्रधान को 3500 रुपए और सदस्य ग्राम पंचेट प्रती बैठक अब 300 रुपए मिलेंगे मुख्यमंतिरी महिले से शक्तिकरण योजना की गोशना की गई इस योजना के तैत महिलाओं के स्वयम साहता समूहों को 25,000 की वन टा प्रधान की गोशना की गई है परिवहन करों का पड़ोसी राजयों के करों से युक्तिकरण होगा ड्रोन तकनीके इस्तमाल को बढ़ाने और प्रशिक्षन के लिए नई गरुड योजना शुरू होगी स्वयर कोकिला लता मंगेशकर के समेती में एक संगीत महाविद्याल रुपय के प्रस्तावित हैं अनुसूची जाती विकास कारेकरम के लिए 2,400 करों रुपय तरह जन जाती विकास कारेकरम के लिए 856 करों के परिवे प्रस्तावित पिछड़ा शेत्र विकास का रेकरम के लिए 100 क्रोड 52 लाख रुपय के परिवे प्रस्तावित हैं नाबाट से पोशित की जाने वाले विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं के लिए प्रति विधायक चुनाओ शेत्र की वर्तमान सीमा को बढ़ा कर 500 क्रोड रुपय कर दिया जाएगा जो कि 2017-18 की सीमा से लगबग दो गुना है नाबाट से पोशित की जाने वाले विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं में 2022-23 विधायक रुपय पर योजनाओं सम्मलित कर सकेंगी विधायक शेत्र विकास नीधी योजना के त्याद प्रति विधायक शेत्र राश्य को 1 करोड 80 लाग रुपय से बढ़ा कर 2 करोड रुपय कर दिया जाएगा इस विधायक एचिक नीधी 10 लाग से बढ़ा कर 12 लाग रुपय प्रति विधानसबा चुनाओं शेत्र कर दिया जाएगा प्रधार मंत्री शुरक्षा वीमा योजना वे प्रधार मंत्री जीवन जोती बीमा योजना के तहट वाश्य की वाष्यक प्रियम्राजे सरकार के ओर से विधान किया जाएगा विद्वा पुनर विवा योजना में अनुदान राशी बढ़ा कर 55,000 रुपए कर दी गई मुखे मंतरी बाल उधार योजना के तैद अनुदान राशी बढ़ा कर 35,000 रुपए की गई सरकारी प्रात्मिक पाट सालों में 3-6 वर्ष की आयो के बच्चों के लिए प्री प्रामरी कक्षें शुरू होंगी प्रधार मंतरी ग्राम सड़क योजना के तैद 300 किलो मेंटर लंबी नई सड़के 1200 किलो मेंटर सड़कों का उन्यान 23 पुलो का निर्मान 315 किलो मेंटर क्रोस तथा 22 आबादियों को सड़क से जोड़ा जाएगा 60 किलो मेंटर लंबी सड़कों पर चीनित ब्लैक स्पोर्ट्स को सरक्षित किया जाएगा सड़कों की उम्र वर गुणवत्ता बढ़ाने के लिए जियो सेंथेटिक समागरी तकनिक का इस्तमाल किया जाएगा एक हजार साथ किलो मेटर लंबी वहन योगे सड़कों का निर्माण 2,065 किलो मेटर लंबी सड़कों का पक्का करना 990 किलो मेटर लंबी सड़कों पर क्रॉस ड्रेनेज वजातिर पुलों का निर्माण 20 पंचैतों, 80 गाउं वो 22 अबादियों को सड़क से जोड़ने का लक्षय तैय किया गया है 2200 किलोमेटर लंबी सड़कों का आफधिक रखरखाव किया जाएगा पराला मंडी को आदेश मंडी के रूप में विकसित किया जा रहा है फलो और सबजियों के भंडारन के सुविधाओं में और अधिक भ्यातरी के लिए इस मंडी में 60 क्रोड 990 रुपे की लागा से 5000 मेटरिक टन शम्ता का एक नया कोल्ट स्टोर स्थापित किया जाएगा इसके साथ ही 1500 मेटरिक टन शम्ता का फ्रेजिंग चैंबर 10 मेटरिक टन प्रती घंटा शम्ता की ग्रेडिंग पैगिंग लाइन और एक मेटरिक टन प्रती घंटा शम्ता की IQF लाइन स्थापित की जाएगी HRTC के बेडे में अप्रेल माहा तक 220 नई बसें शामिल की जाएगी 2022-23 में 200 नई बसें खरीदी जाएगी इनमें से 50 छोटी इलेक्ट्रिक बसें स्मार्ट सिटी मिशन के तैट खरीदी जाएंगी प्रदिश में इलेक्ट्रिक वान एवं घटक निर्मान पाक सापित किया जाएगा 2021-22 में 7 बस अड़ा का निर्मान पूरा करने के बाद अब उजवला और ग्रहनी योजना के तहट नए कनेक्शन पर 3 सिलेंडर निशुल्क मिलेंगी जिनको पुराने कनेक्शन के साथ 1 सिलेंडर मिला है उन्हें 2 और 2 सिलेंडर लेने वालों को 1 और सिलेंडर निशुल्क मिलेगा प्रदिय सरकार के इस फैसले से हाजारों महिलें लाभानवेत होंगी मुख्यमुति ने इसके लिए वर्ष 2022-2023 में 70 कुर्ट रुपे का प्रावधान किया है पिछले वर्ष की तूला में ये 50 कुर्ट रुपे अधिक है गौर तलब है कि मुख्यमुति ग्रहनी योजना प्रदिय सरकार की और से चलाई गई है जबकि उज्वला योजना के इन सरकार की है ग्रहनी योजना में गय सूला, सिलेंडर का खर्च प्रदिय सरकार खुद व्यहन कर रही है प्रति कनेक्शन पर 3500 रुपे के करेव राशी सरकार की और से खर्च की जाती है वहीं अब खबर है कि 5 मार्च को एक बार फिर केविनेट की बैठक का आयोजन किया जाना तैह हुआ है आपको बता दे कि गुरुवार को भी केबिनेट की बैठक का एयोजन किया गया था केबिनेट की इस बैठक में हेमाचल बजट को पारित किया गया था जो की विधानसवा में पेश किया गया यह केबिनट बैठग मुख्य मुति जर्म ठाकुर के देख्षता में हेमाचल परिश विदानसभा सजीवाले के मुख्य समिति कक्ष में होगी बैठग विदानसभा सतर के बाद होगी बैठग के विभीन मुद्दो पर चर्चा होगी इसके अलावा महतपुन निने भी लिया जा सकते हैं इसली के स्ताथ यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें चले मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत